हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए अप्रैल दो हज़ार बाईस की लव टैरो रीडिंग। तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं अप्रैल दो हज़ार बाईस की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि अप्रैल दो हज़ार बाईस में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके पार्टनर की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Aquarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the tower and fondness. और देखिए टॉवर का कार्ड कहीं सडन चेंजेस की बात करता है, चीज़ों के उथल पुथल होने की, अपसाइड डाउन होने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही कुछ टाइम से या अप्रैल स्टार्टिंग में आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने ही किसी जोन में बहुत टाइम से थे और कहीं अगेन कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में सडनली उस जोन से आप बाहर निकल रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ आप बिल्कुल भी नहीं चाह रहे थे, बिल्कुल भी नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे और वैसा ही हो रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी फीलिंग, किसी इमोशन या फिर किसी भी चीज़ को आप बहुत टाइम से सप्रेस कर रहे थे और उसी का ही कहीं वेंट आउट हो रहा है। और देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए प्यार हो सकता है, मोहब्बत हो सकती है, कुछ लोगों के लिए गुस्सा हो सकता है, कुछ लोगों के लिए सेक्सुअल एनर्जी हो सकती है, या अगेन मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकता है जिसको आप सप्रेस कर रहे थे उसका ही कहीं वेंट आउट कुछ टाइम से या अप्रैल स्टार्टिंग में होता हुआ दिख रहा है। और डीपर लेवल के लिए फॉन्डनेस का कार्ड कहता है कि एक लाइकिंग, एक अट्रैक्शन मन ही मन आप अपने पार्टनर के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं आप you know impulsive नहीं होना चाह रहे हैं, चीज़ों को लेकर रश नहीं करना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए सरफेस लेवल के लिए टॉवर का कार्ड एकदम से कॉन्ट्रास्टिंग या फिर ऑपोजिट एनर्जीज़ की बात करता है, या फिर से मैं कहूँगी कि ये उथल पुथल रह रही है, एक you know upside down चीज़ें हो रही हैं। और देखिए यहाँ पे टॉक्सिक का कार्ड कहता है कि मन ही मन आपको ऐसे लग सकता है कि आपको आपके पार्टनर की आदत सी पड़ रही है, आप उनके लिए एडिक्ट हो रहे हैं, बहुत एक ज़रूरत हर चीज़ में आप अपने पार्टनर की महसूस कर रहे हैं। जैसे होता है ना कि हम किसी और चीज़ पे फोकस ही नहीं कर पाते, हम किसी और चीज़ पे कंसंट्रेट ही नहीं कर पाते, हर दम you know हमारे माइंड में पार्टनर या फिर रिलेशनशिप चलता है। और कहीं देखिए डीपर लेवल के लिए हमें लगता है कि इमोशनली, मेंटली, फिजिकली बहुत ज़्यादा हर चीज़ के लिए हम अपने पार्टनर के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं। तो देखिए कुछ ऐसा ही आप महसूस कर रहे हैं जिसकी वजह से मन ही मन आप काफ़ी परेशान भी होते हुए दिख रहे हैं। और इन्हीं एनर्जीज से या फिर कोई भी चीज़ जो आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही है, लिमिट कर रही है, एट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है उससे आप अपने आप को फ्री करना चाह रहे हैं। पीछे हो सकता है या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में हो सकता है किसी चीज़ को लेकर बहुत कंफ्यूजन, बहुत एक हेल्पलेस, बहुत एक होपलेस वाली फीलिंग भी आपने महसूस करी। देखिए जो भी एक परेशानी वाली एनर्जीज थी उनसे या तो आप बाहर निकल रहे हैं या फिर आप बाहर निकलना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए अप्रैल एंड के लिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है फिर भी आप हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, कहीं एक लो एनर्जी लेवल्स रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक थकावट भी आप महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे लिटरली कुछ Aquarius को ऐसा लग सकता है कि भाई अब थक गए, इतने एफर्ट किए, इतनी मेहनत करी और उस तरीके का रिस्पॉन्स या फिर उस तरीके का रिज़ल्ट नहीं मिला और अब तो और हिम्मत भी नहीं है कंटिन्यू करने की। और देखिए जो भी सरफेस लेवल की एनर्जीज़ हों, डीपर लेवल के लिए फिर भी एक क्लोजनेस, एक इंटीमेसी आप अपने पार्टनर के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Aquarius के आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके पार्टनर के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं self love and nine of pentacles reverse. और देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी कहीं सेल्फ डिसिप्लिन, सेल्फ कंट्रोल से हर चीज़ को डील करने की बात करता है, बहुत ही इंडिपेंडेंटली भी अगेन मैं कहूँगी रहने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही हो सकता है कुछ टाइम से या अप्रैल स्टार्टिंग में आपके पार्टनर चाह रहे हैं, यानी कि देखिए वो भी फिज़िकली, मेंटली, इमोशनली किसी भी चीज़ पे आप पे डिपेंड नहीं करना चाह रहे हैं, अपने आप से ही चीज़ें करना चाह रहे हैं, बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा वो नहीं कर पा रहे हैं, उतना डिसिप्लिन, उतना सेल्फ कंट्रोल वो नहीं रख पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए सेल्फ लव का कार्ड कहता है कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि भाई खुद को प्रायोरिटाइज़ करना बहुत इम्पॉर्टेंट है और कहीं you know खुद को रिस्पेक्ट करना, खुद को लव करना बहुत इम्पॉर्टेंट है। और फिर से मैं कहूँगी शायद इसीलिए भी वो कहीं एक you know discipline तरीके से चलना चाह रहे हैं, आपके ऊपर किसी भी चीज़ के लिए डिपेंड नहीं करना चाह रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। और देखिए विंग्स ऑफ लव का कार्ड भी कहता है कि कुछ चेंजेस वो लाना चाह रहे हैं। और देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है love is transforming you either by flying in और फ्लाइंग आउट। तो उनको लिटरली ऐसे लग सकता है कि या तो वो पूरी तरीके से इस रिलेशनशिप में आएँ या फिर पूरी तरीके से रिलेशनशिप से बाहर जाएं। कहीं you know वो एक तरफ होना चाह रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी कुछ चेंजेस लाना चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड देखिए छोटे मोटे इनिशिएटिव्स, छोटे मोटे एक्शन भी वो लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं कम्युनिकेशन, कॉन्वर्सेशंस भी इनिशिएट करते हुए दिख रहे हैं इसी के लिए या फिर अदरवाइज़ भी उनकी तरफ से एक एंथुजियाज़म, एक एक्साइटमेंट दिख रहा है, लेकिन साथ ही साथ काफ़ी इमेच्योर एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए जैसे कि हमने अभी विंग्स ऑफ लव में देखा, वो कहीं इस रिलेशनशिप से बाहर निकलना चाह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे केश लव का कार्ड कहता है कि ऐसा वो नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत ख्वाब देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा विजन क्रिएट कर रहे हैं, चीज़ों को लेकर बहुत सोच रहे हैं, इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, लेकिन कहीं कॉन्क्रीट स्टेप्स किसी भी चीज़ के लिए लेते हुए नहीं दिख रहे हैं। मन ही मन अगेन मैं कहूँगी बहुत बंधा हुआ वो महसूस कर रहे हैं, अपने आप को फ्री करना चाह रहे हैं इमोशन से, फीलिंग से, आपके ऊपर किसी भी चीज़ के लिए अगेन वो डिपेंडेंट है उस चीज़ से, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। और अब देखते हैं Aquarius की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। देखिए अप्रैल मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं nine of cups reverse and chance. और देखिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि जो भी आपकी एनर्जीज हों Aquarius, जो भी आपके पार्टनर की एनर्जीज हों, फिर भी इस कनेक्शन में, इस रिलेशनशिप में आप दोनों को ही लग रहा है कि बहुत प्यार है, इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं, आप दोनों ही शायद you know एक दूसरे के लिए वो विश हैं जिसको आप लोग रियलिटी में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए इश्यूज, मसले होने के बावजूद भी इस रिलेशनशिप को, एक दूसरे को एक चांस आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक देना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे protection and seven of wands के भी कार्ड्स कहते हैं कि कहीं इस रिलेशनशिप को, इस कनेक्शन को आप लोग प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड काफ़ी इनिशिएटिव्स, काफ़ी एक्शन अगेन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक लेते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी कुछ चैलेंजेस हैं, कुछ इश्यूज़ हैं।
जिनको बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली फेस करते हुए दिख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि किसी भी चीज़ से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं घबरा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे royal crown and queen of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आप लोगों को ऐसा लग सकता है कि भाई अब ये इज्जत का सवाल है, इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करना कहीं you know again मैं कहूँगी कि एक आप लोगों के लिए इज्जत सी कहीं आप लोगों के लिए बहुत बड़ा एक मोटो बन गया है। और हो सकता है कि इसी प्रोसेस में जो भी फीमेल हैं इस रिलेशनशिप में, या फिर आप दोनों ही काफ़ी लाइमलाइट में आ रहे हैं, लोगों को इसके बारे में पता लग रहा है। और अगेन देखिए जो फीमेल हैं उनकी तरफ से काफ़ी एक एग्रेसिव एनर्जीज रह सकती हैं, काफ़ी you know over courageous, over bold energies रह सकती हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए अप्रैल दो हज़ार बाईस की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।